नमस्कार, Khaskhabar.com में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi की सभाओं की। Rajasthan में प्रधानमंत्री मोदी की सभाओं में अपार भीड़ उमड़ रही है। इसी साल Rajasthan विधानसभा में चुनाव भी होने वाले हैं और मोदी की सभाएँ, मोदी की सभाओं का बड़ा क्रेज देखा जा रहा है। इसी पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है Rajasthan भाजपा में सांस्कृतिक पर्यटन प्रकोष्ठ की प्रदेश सह संयोजिका शालिनी जी।
नमस्कार सर।
तो शालिनी जी, Rajasthan में Narendra Modi की सभाओं का कितना असर देखती हैं आप?
नमस्कार साहब। हबीब जी, Narendra Modi जी की सभाओं का जो हाल है ये सिर्फ Rajasthan में ही नहीं, वर्ल्ड ओवर है। मोदी जी कहीं पे भी चले जाएं, हर हर मोदी, हर घर मोदी, ऐसे ही नारे लगते हैं।
जी।
ये मोदी जी की ग्रेट पर्सनालिटी है। पर्सनालिटी के साथ उनका जो एक्सपीरियंस है, उनकी जो मास्टरी है उनके स्पीच पे, और उनका जो विजन है, फोरसाइटेड विजन है, उसके कारण इससे Rajasthan भी अछूता नहीं है।
जी।
जब भी मोदी जी Rajasthan की पावन धरती पे कदम रखते हैं, जब भी मोदी जी Rajasthan पधारते हैं, तो Rajasthan भी मोदीमय हो जाता है, गदगद हो जाता है। हम हर राजस्थानी के मन में एक उत्साह, एक गर्व की एक अनुभूति होती है कि हमारे देश का जो प्रधानमंत्री है श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी, ये हमारे पावन धरती पे आए हैं और ये ज़रूर हमारे लिए कुछ ना कुछ सोच रहे हैं और कुछ ना कुछ करेंगे। इन्होंने अभी तक हमारे लिए किया है, ये आगे भी हमारे लिए कुछ ना कुछ करते ही रहेंगे। बस इसी सोच के कारण आप देखिए कि गांव, ढाणी, कस्बे, शहर, हर जगह से हर तरह के लोग जुटे चले आते हैं और मोदी मोदी मोदी, हर हर मोदी के नाम के नारे ही सुनाई देते हैं आपको।
इस साल Rajasthan में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और भाजपा ने मोदी की कई सभाएं करने का लक्ष्य रखा है। Rajasthan में करीब 20 से अधिक सभाएं होगी, तो आप क्या देखती हैं मोदी की सभाओं से भाजपा को कितना फायदा होने वाला है?
जी, मोदी जी के बारे में तो जो आप पूछ रहे हैं मुझे कि फ़ायदा नुकसान तो कभी देखते ही नहीं है। मोदी जी का एक ही उद्देश्य है, वो है देश प्रेम, देश की सफलता, देश की उन्नति। तो चाहे 20 सभा हो या अनेक सभा हो, मोदी जी, आपको क्या लग रहा है कि मोदी जी सिर्फ Rajasthan आते हैं? हर जगह मोदी जी कल उत्तर प्रदेश में थे, महाराष्ट्र में थे, बैंगलोर चले गए, कर्नाटका में थे। मोदी जी तो जहाँ पे भी हिंदुस्तानी व्यक्ति है, जहाँ पे भी एक भारतीय है, वहाँ मोदी है, वहाँ पे मोदी जी जाते हैं। और खुद मोदी जी हमेशा कहते हैं कि मैं एक साधारण कार्यकर्ता हूँ, ये देशवासियों ने मुझे प्रधानमंत्री बनाया है। जब मोदी जी गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब भी उनका उद्देश्य, मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट उनका था भारत, है ना, तब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे।
जी।
आज ये हमारा सौभाग्य है कि हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी ये उस लेवल पे हैं कि ये हर व्यक्ति के बारे में सोचते हैं। जब हर व्यक्ति के बारे में, हर वर्ग के बारे में, हर तरह के लोगों के बारे में सोचते हैं, ये नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में भी सोचते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में सोचते हैं, तो Rajasthan के बारे में भी सोचते हैं। और अगर आप ये कह रहे हैं कि मोदी जी के नाम पे 20 सभाएं होंगी, मैं तो कहती हूँ 20 सभाएं कम हैं मोदी जी के लिए। तो हर महीने मोदी जी के पास समय है क्या इतना कि वो इतनी समय कर सकते हैं? समय से ज़्यादा सभाएं मोदी जी करते हैं, हमेशा समय से आगे निकल रहे हैं मोदी जी। मोदी जी ने आपने अपने टेन्योर में, आप हबीब जी खुद बताइए, जो हमारे श्रोता ये सुन रहे हैं, क्या एक दिन भी हमारे प्रधानमंत्री ने छुट्टी ली है?
बिल्कुल।
एक दिन भी क्या वो घर पे बैठे हैं? लोग तो एक यात्रा करके आते हैं और 3-4 दिन के लिए अब आराम पे चले जाते हैं। क्या मोदी जी ने एक दिन, तो ये तो पूरे दिन प्रवास कर रहे हैं। कल सुबह वो Delhi में थे, दोपहर में, परसों वो Delhi में थे सुबह, दोपहर में Rajasthan आ गए, दौसा आ गए, उसके बाद में बैंगलोर चले गए, उसके पहले बॉम्बे में थे। मोदी जी तो घूमते रहते हैं। उनका काम, उनका सिर्फ एक उद्देश्य, एक काम है, वो है देश की सेवा करना, हमारे देश को नंबर 1 बनाना। आज भारत वर्ल्ड का नंबर 5th world economy के अंदर है। 5वें वर्ल्ड इकोनॉमी पर आना कोई हंसी खेल नहीं है। ये सारे भारतवासियों का ये जो विश्वास है Narendra Modi जी के लिए, इससे हम में ऊर्जा आती है कि हम कुछ काम करें। और हम अगर हम अपनी आज की बात कर रहे हैं तो because मैं Rajasthan में रहती हूँ, मैं राजस्थानी हूँ, तो मैं राजस्थानी भी हूँ, तो भारतीय, पहले भारतीय, फिर राजस्थानी, फिर महिला। तो Rajasthan में भी मोदी जी आते हैं तो वो एक ऊर्जा का स्रोत देते हैं, वो एक सबको में एक एनर्जी लेवल बढ़ा देते हैं।
जी।
जो सो रहे हैं उनको जगाना इजी है, मगर जो जगते हुए को जगाना और काम पे लगाना, ये सिर्फ मोदी जी जानते हैं।
बिल्कुल।
और ये मोदी जी इसीलिए कर सकते हैं क्योंकि वो वो अपने प्रिंसिपल सबको बताते हैं, उनको देख के लोग उनको सुनने जाते हैं, उनके बारे में सुनने जाते हैं। ऐसा नहीं है, उन्होंने उनके बारे में पढ़ा है, उनको देखते हैं, रोज सुनते हैं मोदी जी को, उनको विश्वास है कि ये आदमी दिन में कुछ ही घंटे, कुछ पल ही सोते हैं। ये व्यक्ति एक मनुष्य रूप में शायद कोई बहुत बड़ी पुण्य आत्मा आई है। तो मोदी जी तो संत हैं, इसके लिए हर तरह के लोग मोदी जी को सुनने जाते हैं।
तो
और जहाँ आप कह रहे हो कि 20 सभाएं, अगर मोदी जी का बस चले तो वो 20 से भी ज़्यादा सभाएं करेंगे।
प्रधानमंत्री मोदी की भाषण की ऐसी कौन सी विशेषता है जो आप कोट करना चाहेंगी?
मोदी जी के भाषण के अंदर सबसे पहले हबीब साहब एक साधारणता होती है। मोदी जी उस तरह से बोलते हैं कि छोटा से छोटे बच्चे से लेके बड़े से बड़े व्यक्ति तक, चाहे वो पढ़े लिखे हों, वो बिना पढ़े हुए हों, वो you know दिव्यांग हो, कोई भी हो, वो मोदी जी से कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत सिंपल लैंग्वेज में बात करते हैं। जहाँ पे भी जाते हैं वो जगह की, वो सिटी की, वो विलेज की, वो कस्बे की पूरी जानकारी रखते हैं मोदी जी। अगर वो Rajasthan में आते हैं तो वो हमारे वीर भूमि के बारे में सब कुछ जानते हैं, जितना हम जानते हैं उससे कहीं ज़्यादा मोदी जी जानते हैं, उतना अध्ययन करते हैं, उतना पढ़ते हैं, उसके बारे में जानते हैं। मोदी जी स्किल डेवलपमेंट के बात करते हैं, मोदी जी महिलाओं के बारे में बात करते हैं, मोदी जी युवाओं के बारे में बात करते हैं, मोदी जी बच्चों के बारे में बात करते हैं। बच्चों की परीक्षा के पहले मोदी जी बच्चों के साथ एक एक डिस्कशन रखते हैं जिससे बच्चों का स्ट्रेस लेवल कम हो जाए। मोदी जी वृद्ध लोगों के बारे में बात करना चाहते हैं, पेंशन पॉलिसीज हों, वृद्धों की क्या समस्याएं हों, उसके बारे में बात करना चाहते हैं। मोदी जी साइंस के बारे में बात करते हैं। मोदी जी मिलेट, हिंदुस्तान के अंदर मिलेट को इतना इम्पोर्टेंट क्रॉप बना दिया है, वर्ल्ड ओवर मिलेट के बारे में मोदी जी बात कर रहे हैं। मोदी जी ने योग दिवस के बारे में बात करके हिंदुस्तान को वो प्राप्ति दी है कि हमारा योग होते हुए भी इसके बारे में इतनी जानकारी लोगों के पास नहीं थी, तो आज हमारे यहाँ योग दिवस, इंटरनेशनल योग दिवस हो रहा है।
बिल्कुल।
मोदी जी शौचालय की बात करते हैं तो हर जगह आप देखिए शौचालय बनने लग जाते हैं।
जी।
मोदी जी जैसे क्लीनलीनेस की बात करते हैं, सफाई की बात करते हैं, अगर आप गाड़ी में भी जा रहे हैं तो बच्चा गलती से भी कचरा बाहर नहीं फेंकता, और अगर आगे वाली गाड़ी से कचरा गिरता है तो बच्चा अगर आपकी गाड़ी में है तो वो रोक देता है कि अरे ये क्या कर रहे हैं, मोदी जी को क्या लगेगा। मोदी जी का फ्रेमवर्क एक मुट्ठी नहीं है, आसमान नहीं है। आसमान के ऊपर जहां हमारी नजर रुक जाती है होराइजन पे, उसके आगे देखना ये मोदी जी का व्यक्तित्व है। तो मोदी जी के तो हर भाषण के अंदर अनगिनत चीज हैं। फ्लोरा फौना जिसे बोलते हैं हम कि फूल पौधे, हर चीज के बारे में मोदी जी जानते हैं, धरती के बारे में मोदी जी जानते हैं, हर घर में जल हो मोदी जी को ये बात पता है। मोदी जी को ये बात पता है कि Rajasthan की महिला इतनी दूर पैदल जाए और फिर पानी लेके आए और अपने घर के अंदर पानी का वो क्या मूल्य है, क्या वैल्यू है उस एक बूंद वाटर की, ये मोदी जी जानते हैं।
तो Rajasthan में जो मोदी जी की सभाएं होंगी, राजस्थान मोदी जी किन वर्ग को टारगेट कर पाएंगे?
मैंने हबीब साहब आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि कोई एक वर्ग ऐसा है जो मोदी जी जिसको प्रेफरेंस देते हैं, नहीं। कोई ऐसी चीज़ है जिसके लिए मोदी जी ने अपने आप को समर एक बंद इसमें ककून में डाल रखा है, नहीं। मोदी जी तो विशाल है। मोदी जी बहुत जल, जल्दी लाइफ के अंदर मुझे लगता है थॉट प्रोसेस को लोग मोदी जी से अग्री करेंगे, है ना, कि अगर किसी का पॉजिटिव सोच है तो बोलेंगे ये मोदीमय सोच है। तो Modi ji is a reference now for everything which is positive. तो जहाँ वर्ग की बात है, आपको लगता है सिर्फ एक वर्ग को मोदी जी देखते हैं? वो Rajasthan आते हैं और फिर वो गुर्जर सभा को अगर संबोधित करते हैं तो क्या आपको लगता है वो सिर्फ गुर्जरों के बारे में सोच रहे हैं? वो आपके बारे में नहीं सोच रहे? क्या वो मेरे बारे में नहीं सोच रहे? बिल्कुल गलत। गुर्जर एक वर्ग है हमारे Rajasthan का, उनको संबोधित करते हैं, उनके तरफ से बात करते हैं, उनके लेवल पे जाके बात करते हैं, वो हर व्यक्ति को जानते हैं, पन्ना धाय की बात करते हैं वो। तो मोदी जी उनको संबोधित करते हुए इसका ये मतलब नहीं है वो आपको भूल रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं है वो मुझे भूल रहे हैं, वो मुझे भी याद रखते हैं। मोदी जी जब वर्चुअली स्टैच्यू ऑफ पीस का अवलोकन करते हैं तो क्या आपको लगता है वो सिर्फ एक जैन समाज को टारगेट कर रहे हैं? नहीं। तब वो जी जितने ये श्रोता सुन रहे हैं, हर समाज के, हर वर्ग के, चाहे वो मध्यम वर्ग हो, मध्यम से लोअर वर्ग हो, मध्यम से ऊपर वर्ग हो, हर वर्ग को मोदी जी टारगेट करते हैं। क्योंकि उनका, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, शॉर्ट टर्म बेसिस नहीं है मोदी जी का, एक लॉन्ग टर्म एनालिसिस है।
जी।
25 साल आगे की सोचते हैं वो। budget ये नहीं बताते कि 5 साल में क्या करना है हमें, उनका budget का सोच भी 25 साल आगे का है।
2000 से
अमृत काल, अमृत काल है।
बिल्कुल।
मोदी जी हर फ्रीडम फाइटर के बारे में बात करते हैं। क्या आपने कभी सुना मोदी जी ने सिर्फ एक स्ट्रैटा ऑफ सोसाइटी का वो बड़ा हो या उद्धार हो ऐसा सोचा है? नहीं। मोदी जी पूरे 150 करोड़ भारतीय, एवरी इंडिविजुअल, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, किसी भी क्रीड का हो, वो कोई भी जेंडर का हो, चाहे वो पुरुष हो, महिला हो या थर्ड जेंडर जिसे आज कहते हैं, वो किसी भी जेंडर के हो, वो चाहे दिव्यांग हो, मोदी जी हर व्यक्ति, हर वर्ग, हर क्लास, हर कास्ट के बारे में सोचते हैं। मोदी जी की जो सांस्कृतिक नॉलेज है, जब जाते हैं तो नगाड़ा बजाने लगते हैं, ढोल बजाने लगते हैं मोदी जी। जहाँ जाते हैं वहाँ की वेशभूषा धारण कर लेते हैं, वहाँ का जो कोटेशन लाइन है, जो भाषा की, जो भी स्टेट में जाते हैं उसको कैचअप करते हैं।
वो ले लेते हैं।
Modi ji is an, he is immortal. Modi ji के बारे में आधे घंटे में बोलना, 20 मिनट में बोलना कुछ भी नहीं है, क्योंकि मोदी जी के बारे में तो आने वाले जनरेशन कोट करेंगे। मोदी जी उनमें से है जो 100 साल में एक ग्रेट लीडर जब पैदा होता है वो है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। ऐसे लीडर्स रोज पैदा नहीं होते। ये तपस्वी हैं, ये तपस्या करते हैं और इनकी तपस्या का मतलब है देश, इनकी तपस्या का मतलब है काम, इनकी तपस्या का मतलब है सबके बारे में सोचना।
वो खा
इनकी तपस्या के बारे में जैसे आज हम आपसे बात कर रहे हैं, ये डिजिटलाइजेशन, ये मोदी जी का विचार है। उनको पता है कि digitalisation is the next big thing. उनको हर चीज के बारे में, अगर रॉकेट जा रहा है स्पेस के अंदर, वहां पे भी मोदी जी हमारे बारे में ही सोच रहे हैं।
तो Rajasthan के हर वर्ग के बारे में सोचते हैं वो। माउंट आबू जाते हैं तो वो हमारे जो सरकार है आज, जो Congress सरकार है, मोदी जी ने तो उनके बारे में इतनी बड़ी बात कह दी कि आई रिस्पेक्ट, यहाँ पे लाउड स्पीकर्स अलाउड नहीं है, तो मैं बिल्कुल 10 बजे बाद में भाषण नहीं दूंगा, और भारत माता की जय कही उन्होंने। तो क्या वो तो प्राइम मिनिस्टर हैं और ये सर यहाँ पे किसी और की सरकार है, है ना? तो राज्य में किसी और की सरकार है, तो आप बताइए क्या उन्होंने उसका अवलोक, did he deny that, did he defy it? नहीं, उन्होंने बिल्कुल ऐसा नहीं किया। मोदी जी हर जन के बारे में सोचते हैं और यही चीज़ उनको इतना बड़ा बनाती है। हम सबको अगर उनके दिल में, हमारे दिल में अगर उनके लिए इतना प्रेम है, उनके लिए इतना आदर है, सत्कार है, वो इसके लिए बिकॉज uh, इंसान जो बोलता है वो करता है। अगर हम वो देखते हैं ना, तब हम समझते हैं। आपको किसी को समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका वर्क आपकी भाषा बोलता है।
तो Khaskhabar.com के लिए बस इतना ही। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। विस्तार से खबरें जानने के लिए Khaskhabar.com की साइट को लॉग ऑन करें। धन्यवाद।
Thank you.